दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन करेंट अफेयर्स के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है समसामयिक घटनासार करेंट अफेयर्स के अंतर्गत जनवरी 2021 से सितंबर 2021 के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स का संकलन, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, सहायक वन संरक्षक और क्षेत्रीय वन अधिकारी परीक्षा, Ro Aro यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, जूनियर हाई स्कूल अध्यापक भर्ती परीक्षा और उच्चतर शिक्षा assistant professor के सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो समसामयिक घटनासार करेंट अफेयर्स का पहला भाग। दोस्तों आज की वीडियो में हम जो करेंट अफेयर्स देखेंगे, सबसे पहले राष्ट्रीय घटनाओं का करेंट अफेयर्स देखते हैं। पहला प्रश्न है, हाल में किसे गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है? तो ये हैं डॉक्टर नीमा बेन आचार्य। दोस्तों डॉक्टर नीमा बेन आचार्य को गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है। अगला प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान विकास संगठन यानी डीआरडीओ द्वारा आकाश प्राइम मिसाइल का पहला सफल परीक्षण कब किया गया? तो ये तिथि है 27 सितंबर 2021 को। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए असम के घरों में दिमासा समुदाय द्वारा चावल से निर्मित वह शराब जिसे सितंबर 2021 में भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो उसका नाम है जुडिमा। दोस्तों जुडिमा जो है ये असम के घरों में दिमासा समुदाय द्वारा चावल से निर्मित शराब है, जिसको कि सितंबर 2021 में जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी भौगोलिक संकेतक का टैग प्रदान किया गया है, उसका नाम है जुडिमा। अगला प्रश्न है, हाल में अदालतों से जेलों में ई प्रमाणित प्रतियों को स्थानांतरित करने के लिए उच्चतम न्यायालय ने किस इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली को लागू किया है? तो ये है दोस्तों फास्टर। अदालतों से जेलों में ई प्रमाणित प्रतियों को स्थानांतरित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने फास्टर प्रणाली को लागू किया है। इसका पूरा नाम है fast and secure transmission of electronic record. अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 1971 के भारत पाक युद्ध की स्वर्ण जयंती के अवसर पर भारतीय सेना ने 26 से 29 सितंबर 2021 तक कोलकाता में किस महोत्सव का आयोजन किया है? तो ये है विजय सांस्कृतिक महोत्सव। विजय यानी विजय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया है 1971 के भारत पाक युद्ध की स्वर्ण जयंती के अवसर पर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सितंबर 2021 में जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग 2021 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में भारत को 20वां स्थान मिला है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, वह स्थान जहां के वन विभाग द्वारा 26 सितंबर 2021 को राज्य के पहले पालमेटम का उद्घाटन किया गया है, तो वो राज्य है उत्तराखंड। दोस्तों, नैनीताल के हल्द्वानी में विकसित पालमेटम की ताड़ की 110 प्रजातियां शामिल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत कब की है? तो तिथि याद रखिएगा 27 सितंबर 2021। दोस्तों 27 सितंबर 2021 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत की है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नागालैंड का वह उत्पाद जिसे सितंबर 2021 के आखिरी सप्ताह में जीआई टैग यानी भौगोलिक संकेतक टैग प्रदान किया गया है, तो ये है मीठा खीरा। दोस्तों मीठा खीरा नागालैंड का उत्पाद है जिसको सितंबर 2021 में जीआई टैग मिला है। अगला प्रश्न देखते हैं, सितंबर 2021 में किसे भारतीय वायुसेना का अगला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये हैं एयर मार्शल विवेक राम चौधरी। दोस्तों एयर मार्शल विवेक राम चौधरी को भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स का अगला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 24 से 28 सितंबर 2021 के मध्य पहला हिमालय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो लेह लद्दाख में। दोस्तों 24 से 28 सितंबर 2021 के मध्य पहला हिमालय फिल्म महोत्सव लेह लद्दाख में आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, 23 सितंबर 2021 को हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर दुनिया के सबसे ऊंचे ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? तो ये है लाहौल स्पीति जिले के काजा गांव में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है और ये दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व बौद्धिक संगठन द्वारा 20 सितंबर 2021 को जारी दुनिया के 132 देशों के वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो दोस्तों वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत का छियालीसवां स्थान है। इसको मैं स्टार कर रहा हूं, ये परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप इसको जरूर याद कर लीजिएगा कि वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत का छियालीसवां स्थान है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा सभापति वेंकैया नायडू और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के साथ संसद टीवी कब लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों पीएम मोदी ने लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा अध्यक्ष के साथ संसद टीवी 15 सितंबर 2021 को लॉन्च किया है।
अगला प्रश्न आइए देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारत के इकसठवें सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क का 17 सितंबर 2021 को कहां पर उद्घाटन किया गया है? तो ये नागालैंड में। देखिए दोस्तों, भारत के इकसठवें सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन नागालैंड में किया गया है। और अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा 13 अगस्त 2021 को शहरी एवं सहायता समूह एस एच जी एस उत्पादों के विपणन के लिए सोन चिरैया एक ब्रांड और लोगो जारी किया गया है? तो ये आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा। दोस्तों, सोन चिरैया क्या है? तो सोन चिरैया शहरी स्वयं सहायता समूह उत्पादों के विपणन यानी बिक्री के लिए एक ब्रांड और लोगो है, जिसको आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान का वह उत्पाद जिसे हाल में सरकार द्वारा भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो ये है सोजत मेहंदी। सोजत मेहंदी दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, राजस्थान का उत्पाद है जिसको अभी हाल में जीआई टैग मिला है। अगला प्रश्न है, हाल में हुए एक अध्ययन में किस राज्य के न केवल भूजल में बल्कि खाद्य श्रृंखला में भी आर्सेनिक संदूषण पाया गया है? तो ये बिहार राज्य में। दोस्तों, बिहार में एक अध्ययन किया गया है जिसमें राज्य के भूजल में और खाद्य श्रृंखला दोनों में आर्सेनिक प्रदूषण पाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रतिष्ठित अमेरिकी मैगजीन टाइम द्वारा सितंबर 2021 में जारी दुनिया के 100 सर्वाधिक प्रभावशाली लोगों की सूची में किन तीन भारतीयों को शामिल किया गया है? तो ये हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और सीरम इंस्टीट्यूट के आदार पूनावाला। ये टाइम के 100 सर्वाधिक प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल तीन भारतीय हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सितंबर 2021 में जारी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020 में सर्वाधिक हत्या के मामले किस राज्य में दर्ज हुए? तो ये उत्तर प्रदेश रहा। दोस्तों, यूपी स्पेशल के लिए भी ये प्रश्न महत्वपूर्ण है और ये डेटा अत्यंत ही खतरनाक और भयावह है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का। इसके आंकड़ों के अनुसार 2020 में सर्वाधिक हत्या उत्तर प्रदेश राज्य में दर्ज की गई है। अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा I R A S T E project launch किया गया है? तो ये दोस्तों आई रास्ते प्रोजेक्ट केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट सितंबर 2021 में किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो ये टाटा स्टील जमशेदपुर वर्क्स में भारत का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट जारी किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए शिक्षा की भाषा की बाधा को दूर करने के लिए 14 सितंबर 2021 को किस प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया गया है? तो ये आईआईटी बॉम्बे। दोस्तों प्रोजेक्ट उड़ान जो है ये शिक्षा में भाषा की बाधा को दूर करने के लिए एक जो है एप्लीकेशन है प्रोजेक्ट उड़ान, जो कि आईआईटी बॉम्बे द्वारा जारी किया गया है।
एक प्रश्न और देखते हैं, आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्रों और उड़ीसा के कुछ क्षेत्रों में 26 सितंबर 2021 को आया चक्रवाती भीषण तूफान का क्या नाम था? तो ये था दोस्तों गुलाब। देखिए नाम देखिए कितना सुंदर है, लेकिन ये चक्रवाती तूफान था जो आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों को प्रभावित किया था। अगला प्रश्न है, भारत में पहली बार 19 से 20 नवंबर 2021 को वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? नालंदा, बिहार में। दोस्तों नालंदा में भारत में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा 19-20 नवंबर 2021 को। ये स्टार कर दे रहा हूं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, हाल में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के औपचारिक रूप से जुड़ने वाली पहली निजी कंपनी कौन सी है? तो दोस्तों इसरो से जुड़ने वाली पहली निजी कंपनी स्काई रूट एरोस्पेस है। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, स्काई रूट एरोस्पेस इसरो से जुड़ने वाली पहली निजी कंपनी है। अगला प्रश्न है, वह आईटी कंपनी जिसने हाल में digital skilling programme spring board launch किया है। तो दोस्तों इन्फोसिस ने हाल में digital skilling programme spring board को लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, हाल में भारत के किस माननीय उच्च न्यायालय द्वारा गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित करने का निर्देश जारी किया गया है? तो ये इलाहाबाद हाईकोर्ट द्वारा दोस्तों गाय को राष्ट्रीय पशु के रूप में घोषित करने का निर्देश जारी किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में पैदा होने वाली वो धान की प्रजाति जिसे सितंबर 2021 में जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो ये धान की किस्म है चिन्नौर। दोस्तों चिन्नौर प्रजाति मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में पैदा होती है, जिसको सितंबर में जो भौगोलिक संकेतक का टैग मिला है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में किस नाम से भारत की पहली तैरती मिसाइल परीक्षण रेंज स्थापित की गई है? तो ये है आईएनएस अन्वेष। देखिए इसको मैं स्टार कर रहा हूं, ये भारत की पहली तैरती हुई मिसाइल परीक्षण रेंज है जिसका नाम आईएनएस अन्वेष है। अगला प्रश्न है, हाल में पावर सेक्टर में साइबर सिक्योरिटी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो ये मध्य प्रदेश है। और देश की पहली लग्जरी बस बोट सेवा हाल में कहाँ पर शुरू की गई है? ये दोस्तों श्रीनगर में। श्रीनगर में देश की पहली लग्जरी बस बोट सेवा प्रारंभ की गई है। अगला प्रश्न है, 16 से 18 सितंबर 2021 के बीच भारतीय सेना प्रमुखों का कॉन्क्लेव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, डेनमार्क के फाउंडेशन फॉर इन्वायरमेंट एजुकेशन यानी एफईई द्वारा सितंबर 2021 में किन दो भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्रदान किया गया? तो ये तट हैं कोवलन तमिलनाडु में और ईडन पुडुचेरी का। तो दोस्तों डेनमार्क का फाउंडेशन है environmental foundation for environment education, इसके द्वारा दो भारतीय समुद्रों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है? कोवलन बीच तमिलनाडु और ईडन पुडुचेरी। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में तमिलनाडु सरकार ने किस देश के सहयोग से मन्नार की खाड़ी में एक ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा की है? तो ये डेनमार्क के सहयोग से। दोस्तों, डेनमार्क के सहयोग से तमिलनाडु सरकार ने मन्नार की खाड़ी में एक ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने सितंबर 2021 में छप्पन सी नौ दो सौ पंचानवे मेगावाट विमान को किस देश से खरीद को मंजूरी दी है? तो ये विमान स्पेस स्पेन से खरीदा जाएगा। और सितंबर में दोस्तों कैबिनेट समिति ने, सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने छप्पन सी दो सौ पंचानवे मेगावाट विमान को स्पेन से खरीदने की अनुमति दी है। अगला प्रश्न है, भारत की किस देश के साथ टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद 10 से 12 सितंबर 2021 को आयोजित किया गया? तो ये ऑस्ट्रेलिया के साथ। और भारत ने 15 सितंबर 2021 को किस नाम से अपने पहले बैलिस्टिक मिसाइल और उपग्रह ट्रैकिंग जहाज को लॉन्च किया है? तो ये है दोस्तों आईएनएस ध्रुव। आईएनएस ध्रुव भारत का पहला बैलिस्टिक मिसाइल और उपग्रह ट्रैकिंग जहाज है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 14 सितंबर 2021 को कहां पर ड्रोन का उपयोग करके टीकों और अन्य आवश्यक उत्पादों को दूर दराज के क्षेत्रों में पहुंचाने के लिए मेडिसिन फ्रॉम द स्काई योजना की शुरुआत की? तो ये दोस्तों ये योजना तेलंगाना में शुरू की गई है। अगला प्रश्न है, किसानों को छोटी अनाज फसलों के लिए उचित मूल्य प्रदान करने के लिए किस सरकार ने हाल में बाजरा मिशन की शुरुआत की है? तो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्र प्रायोजित पीएम कुसुम योजना के अंतर्गत सोलर पंप लगाने के लिए कौन सा राज्य देश में शीर्ष स्थान पर है? तो ये राज्य है हरियाणा। और भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन सितंबर 2021 में कहां पर किया गया? रानीखेत, उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र इन स्पेस के अध्यक्ष के रूप में हाल में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों पवन कुमार गोयनका। देखिए इसको मैं स्टार कर रहा हूं। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र इन स्पेस के अध्यक्ष के रूप में पवन कुमार गोयनका को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन है? तो ये है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम का, जो कि सैटेलाइट फोन से लैस है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में उत्तराखंड के किस मंदिर को केंद्र सरकार के एडाप्ट ए हेरिटेज प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है? तो नारायण कोट मंदिर, जो कि उत्तराखंड में है, जिसको केंद्र सरकार के एडाप्ट ए हेरिटेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत शामिल किया गया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का वह रेलवे स्टेशन जिसे सितंबर 2021 में यात्रियों को उच्च गुणवत्ता का पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए five star eat right station प्रमाण पत्र दिया गया है, तो ये चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन सीआरएस को दोस्तों five star eat right station प्रमाण पत्र दिया गया है। अगला प्रश्न है, शिक्षा मंत्रालय द्वारा 7 से 17 सितंबर 2021 के बीच मनाए गए शिक्षक पर्व 2021 की थीम क्या थी? तो दोस्तों शिक्षक पर्व 2021 की थीम थी quality and sustainable school learnings from school in India. अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत किस वर्ष जी ट्वेंटी देशों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। 2023 में भारत दोस्तों जी ट्वेंटी देशों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। अगला प्रश्न है, हाल में कहां पर भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का उद्घाटन किया गया है? तो चंडीगढ़ में भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देश के समस्त गांवों को ओडीएफ प्लस वाली स्थिति में त्वरित रूप से परिवर्तित करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय ने किस स्वदेशी अभियान का शुभारंभ 25 अगस्त 2021 को किया है? तो ये अभियान है दोस्तों सुजलाम अभियान। ये जल शक्ति मंत्रालय द्वारा देश के समस्त गांवों को त्वरित रूप से ओडीएफ प्लस वाली स्थिति में लाने के लिए किया शुरू किया गया अभियान है। अगला प्रश्न है, देखिए ओडिशा के वन और पर्यावरण विभाग ने हीराकुंड जलाशय में स्थित तीन द्वीपों में से किसे एक दर्शनीय स्थल के रूप में चुना है? तो ये है कैटल आइसलैंड यानी मवेशी द्वीप को। दोस्तों ये हीराकुंड जलाशय में स्थित तीन द्वीपों में से एक है कैटल आइसलैंड, जिसको कि ओडिशा के वन और पर्यावरण विभाग ने दर्शनीय स्थल के रूप में चुना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सेना उप प्रमुख रहे retired lieutenant general Gurmeet Singh को सितंबर 2021 में किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह को उत्तराखंड का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है देखिए, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने नौला फाउंडेशन के सहयोग से 9 सितंबर 2021 को हिमालय दिवस का आयोजन किया और हिमालय दिवस 2021 की थीम इस वर्ष की क्या थी? तो ये था contribution of Himalayas and our responsibilities. देखिए 9 सितंबर 2021 को हिमालय दिवस मनाया गया है और इस वर्ष की थीम थी contribution of Himalayas and our responsibilities. अगला प्रश्न है दोस्तों, जुलाई 2021 में ट्रांसजेंडरों को एक प्रतिशत आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो ये राज्य है कर्नाटक। और अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में राज्य की जनता को मुफ्त पानी उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो गोवा दोस्तों राज्य की जनता को मुफ्त पानी उपलब्ध कराने वाला पहला राज्य है। अगला प्रश्न है, 4 सितंबर 2021 को संपन्न त्रिपक्षीय कार्बी शांति समझौता किस राज्य से संबंधित है? तो कार्बी शांति समझौता असम राज्य में हुआ है। अगला प्रश्न है, drug controller general of India यानी डीजीसीआई ने क्लिनिकल परीक्षण के लिए सितंबर 2021 में किस स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो इसका नाम है कार्बेवैक्स। कार्बेवैक्स दोस्तों drug controller general of India ने क्लिनिकल परीक्षण के लिए सितंबर 2021 में स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कार्बेवैक्स को मंजूरी दी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, श्रमिकों के बैठने के अधिकार को मान्यता देने के लिए हाल में किस राज्य की विधानसभा में एक विधेयक प्रस्तुत किया गया है? तो ये है तमिलनाडु। दोस्तों, श्रमिकों के बैठने के अधिकार को मान्यता देने के लिए तमिलनाडु की विधानसभा में विधेयक प्रस्तुत किया गया है। अगला प्रश्न है, पंद्रह पंद्रह अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से देश को कब तक ऊर्जा स्वतंत्र होने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये है वर्ष दो हज़ार सैंतालीस। दोस्तों, दो हज़ार सैंतालीस तक 15 अगस्त के स्वतंत्रता दिवस के जो समारोह भाषण में प्रधानमंत्री ने दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र होने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अगला प्रश्न है 9 सितंबर 2021 को नई दिल्ली में आयोजित तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? तो निरंतरता, समेकन और सहमत के लिए अंतर ब्रिक्स सहयोग नई दिल्ली में आयोजित तेरहवें शिखर सम्मेलन की थीम थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगस्त 2021 में कहां पर दुनिया के सबसे ऊंचे ग्यारह हज़ार पाँच सौ बासठ फीट मूवी थिएटर का उद्घाटन किया गया? तो ये लद्दाख स्थित लेह के पलदान में दुनिया के सबसे ऊंचे मूवी थिएटर का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी द्वारा किस नाम से आतंकवाद रोधी अभ्यास 22 से 28 अगस्त 2020 के बीच किया गया है, 2021 के बीच? तो इस अभ्यास का नाम है दोस्तों गांडीव अभ्यास और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड द्वारा आतंकवाद रोधी अभ्यास किया गया है, इसका नाम गांडीव अभ्यास है। गांडीव दोस्तों एक धनुष का नाम है और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि किसके धनुष को गांडीव धनुष कहा गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, आर्म फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज की पहली महिला डायरेक्टर जनरल हाल में किसे बनाया गया है? तो शीला सामंता मथाई। दोस्तों, शीला सामंता मथाई को आर्म फोर्सेज मेडिकल सर्विसेज की पहली महिला डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, वह बॉलीवुड अभिनेता जिसे हाल में दिल्ली सरकार ने अपने कार्यक्रम देश के मेंटर्स यानी मेंटर्स ऑफ कंट्रीज का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो सोनू सूद को। और दोस्तों, अगस्त 2021 में कोट डिलओइर के आबिदजान में आयोजित 27वीं यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन कांग्रेस के दौरान यूपीयू के किन दो प्रमुख निकायों के लिए भारत को चुना गया है? तो ये है काउंसिल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और पोस्टल ऑपरेशंस काउंसिल, इन दोनों के लिए, दो प्रमुख निकायों के लिए भारत को चुना गया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अफगानिस्तान में तालिबानियों के कब्जे के बाद वहां से भारतीयों और अफगानी मूल के लोगों को भारत सरकार ने किस अभियान के तहत बाहर निकाला है? तो दोस्तों ये अभियान था ऑपरेशन देवी शक्ति। ऑपरेशन देवी शक्ति के अंतर्गत अफगानिस्तान में तालिबानियों के कब्जे से भारतीयों और अफगानी मूल के लोगों को भारत सरकार ने बाहर निकाला है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहां पर 1 सितंबर 2021 को नाबार्ड और नैब फाउंडेशन द्वारा शुरू की गई माई पैड माई राइट परियोजना का उद्घाटन किया है? तो ये दोस्तों त्रिपुरा के गोमती जिले में किल्ला गांव में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 1 सितंबर 2021 को माई पैड माई राइट परियोजना का उद्घाटन किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान यानी आईआईए के इंजीनियर जिन्हें अगस्त 2021 में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ, जिसको आईएयू यानी इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है, इसका मानद सदस्य नियुक्त किया गया है। तो ये हैं दोस्तों दोरजी आंगचुक। दोरजी आंगचुक को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ का मानद सदस्य अगस्त 2021 में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 27 अगस्त 2021 को किस मंत्रालय द्वारा 100 जिलों का सुजलाम नाम से अभियान शुरू किया गया है? तो ये जल शक्ति मंत्रालय द्वारा 100 जिलों में 100 दिन में ओडीएफ प्लस गांव की श्रेणी में लाने के लिए सुजलाम नामक अभियान शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, 27 अगस्त 2021 को भारत की पहली हरित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई का अनावरण किस शहर में किया गया है? बंगलुरु में। और वह राज्य जिसने हाल में सार्वजनिक, निजी और डिजिटल स्थानों में महिलाओं की सुरक्षा के लिए पिंक प्रोजेक्ट प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट नाम से नई पहल शुरू की है। तो दोस्तों सार्वजनिक और निजी स्थानों में महिलाओं की सुरक्षा के लिए केरल राज्य द्वारा पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्र सरकार ने हाल में मेडिकल सीटों में ओबीसी के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो मेडिकल में ओबीसी के लिए 27% आरक्षण की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके शैक्षिक दस्तावेज जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो ये है महाराष्ट्र। और 5 सितंबर 2021 को भारत की अध्यक्षता में संपन्न छठवें इप्सा सम्मेलन का मुख्य विषय क्या था? तो दोस्तों इंडिया ब्राजील साउथ अफ्रीका सम्मेलन जो है इसका मुख्य विषय था जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र। अगला प्रश्न है, हाल में किस भारतीय संस्थान ने दुनिया का पहला plant based smart air purifier विकसित किया है? तो आईआईटी रोपड़ ने। दोस्तों आईआईटी रोपड़ ने दुनिया का पहला plant based smart air purifier विकसित किया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 सितंबर 2021 को किसकी 125वीं जयंती पर 125 रुपए के विशेष स्मारक सिक्के का अनावरण किया है? तो इस्कॉन के संस्थापक श्रील भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद की 125वीं जयंती के अवसर पर 125 रुपए के विशेष स्मारक सिक्के का अनावरण किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ना, इसरो नासा संयुक्त मिशन निसार उपग्रह का प्रक्षेपण किस वर्ष प्रस्तावित है? तो इसरो भारत की अंतरिक्ष एजेंसी और नासा संयुक्त राज्य अमेरिका की एजेंसी है अंतरिक्ष की, और इसरो और नासा के संयुक्त मिशन, इसका नाम निसार रखा गया है। इस उपग्रह का परीक्षण किस वर्ष किया जाएगा? तो 2023 में। और अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में ही भारत के कितने बाघ अभ्यारण्यों को वैश्विक संरक्षण सुनिश्चित मानक बाघ मानक मान्यता दी गई है? तो दोस्तों भारत के 14 बाघ अभ्यारण्यों को वैश्विक संरक्षण सुनिश्चित बाघ मानक मान्यता मिली है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, रूसी नौसेना के 325वें नौसेना दिवस समारोह में किस भारतीय नौसैनिक जहाज ने हिस्सा लिया? आईएनएस तवर ने। और अगला प्रश्न है, गुजरात के गांधीनगर में वर्ष 2022 में प्रस्तावित डिफेंस एक्सपो की थीम क्या रखी गई है? तो ये है India is a defence manufacturing hub. अगला प्रश्न है दोस्तों, सीएसआईआर द्वारा हाल में नेत्रहीन लोगों के लिए किस नाम के डिवाइस को विकसित किया गया है? तो ये है दिव्य नयन। दिव्य नयन दोस्तों नेत्रहीन लोगों के लिए विकसित किया गया डिवाइस है जो सीएसआईआर द्वारा निर्मित किया गया है। अगला प्रश्न है, 5 अगस्त 2021 को कोविड 19 के विरुद्ध 100% टीकाकरण करने वाला भारत का पहला शहर कौन है? तो ये है भुवनेश्वर, उड़ीसा का शहर, जो कोविड 19 के विरुद्ध 100% टीकाकरण करने वाला भारत का पहला शहर है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन किस शहर में लॉन्च की गई है? तो ये पुणे में लॉन्च की गई है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, 5 अगस्त 2021 को भारत और किस देश के बीच हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल लिंक सेवा की शुरुआत की गई है? तो ये भारत और बांग्लादेश के मध्य। दोस्तों 5 अगस्त 2021 को भारत और बांग्लादेश के मध्य हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल लिंक सेवा शुरू की गई है। अगला प्रश्न है, वह राज्य जिसने हाईटेक खेती को बढ़ावा देने के लिए कृषि कर्ण योजना लॉन्च की है? तो केरल राज्य ने। और अगला प्रश्न है, Discovery Sport Channel Euro Sport India ने अगस्त 2021 में किस बॉलीवुड अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? जॉन अब्राहम को। दोस्तों Discovery Sport Channel Euro Sport India ने जॉन अब्राहम को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगस्त 2021 में भारत और यूएई की नौसेनाओं के बीच किस नाम से सैन्य अभ्यास किया गया? तो ये नाम था जायद तलवार 2021। भारत और संयुक्त अरब अमीरात की नौसेनाओं के बीच अगस्त में जो युद्धाभ्यास हुआ है।
अगला प्रश्न है, 11 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस सामाजिक कार्यकर्ता के नाम पर स्मारक डाक टिकट जारी किया? तो चमन लाल के नाम पर। और अगला प्रश्न है, भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन अगस्त 2021 में कहाँ चलाई गई? हरियाणा में। और अगस्त 2021 में जारी वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो दोस्तों याद रखिएगा, वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत 122वें स्थान पर है। अगला प्रश्न है, 13 अगस्त 2021 को दिल्ली के किस स्थान पर पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला स्थापित की गई है? तो दिल्ली के रोहिणी में पहली डीएनए पशु डीएनए प्रयोगशाला स्थापित की गई है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में आईटीबीपी बटालियन में शामिल होने वाली पहली महिला कमांडर कौन बनी है? तो ये प्रकृति और दिशा। दोस्तों ये दोनों लोग आईटीबीपी बटालियन में शामिल होने वाली पहली महिला कमांडर बनी हैं। अगला प्रश्न है, 14 अगस्त 2021 को नास्कॉम द्वारा आयोजित एक्सपीरियंस एआई समिट में एआई गेम चेंजर अवार्ड किस राज्य को दिया गया है? तो तेलंगाना ने दोस्तों artificial intelligence game changer award जीता है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में किसे देश की पहली वाटर प्लस सिटी घोषित किया गया है? तो इंदौर को पहली वाटर प्लस सिटी देश की घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में इसरो द्वारा प्रक्षेपित कौन सा मिशन असफल था? तो ये था जी सेट वन मिशन, जो कि इसरो द्वारा प्रक्षेपित मिशन रहा और ये सफल नहीं हो पाया। अगला प्रश्न है, भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की थीम रखी गई है क्या? नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। देखिए दोस्तों, भारत के पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस जो 15 अगस्त 2021 को मनाया गया, उसका थीम था नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा पहली बार विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया गया? 14 अगस्त 2021 को। दोस्तों पहली बार ये भारत सरकार द्वारा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला ड्रोन फोरेंसिक अनुसंधान केंद्र अगस्त 2021 में कहां पर स्थापित किया गया? केरल में। और अगस्त 2021 में हरियाणा के किन दो स्थलों को रामसर सूची में शामिल किया गया है? दोस्तों हरियाणा के सुल्तानपुर और भिंडावास को रामसर आर्द्रभूमि सूची में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत सरकार के सामाजिक न्याय मंत्रालय द्वारा अगस्त 2021 में किस नाम से ई अध्ययन मंच लॉन्च किया गया है? तो इसका नाम है तपस, और ये भारत सरकार के सामाजिक न्याय मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया ई अध्ययन मंच है। अगला प्रश्न है, हाल में भारत बायोटेक द्वारा किस नाम से पहली नेजल वैक्सीन का लोगों पर परीक्षण शुरू किया गया है? तो ये है वी बी वी एक सौ चौवन। ये भारत बायोटेक द्वारा पहली नेजल वैक्सीन है जिसका परीक्षण लोगों पर शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रिफर्बिश्ड जीन बैंक का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो नई दिल्ली में। और अगला प्रश्न है, वह केंद्र शासित प्रदेश जहां भारतीय नौसेना द्वारा 21 अगस्त 2021 को 400 किलोमीटर लंबा जज्बा ए तिरंगा रिले मैराथन का आयोजन किया गया, तो ये जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में भारत ने किस देश से ए के एक सौ तीन असाल्ट राइफल खरीद के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो रूस से ये समझौता किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह राज्य जहां अगस्त 2021 में देश का पहला एल्कोहल म्यूजियम खोला गया, गोवा में। और भारत ने 29 अगस्त 2021 को किस देश के साथ mega greater mail connectivity project पर हस्ताक्षर किया है? तो मालदीव के साथ दोस्तों, मालदीव के साथ भारत ने 29 अगस्त 2021 को mega greater mail connectivity project पर हस्ताक्षर किया है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में जारी ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो ये दूसरी रैंकिंग है। और अगला प्रश्न है, 28 अगस्त 2021 को भारत का पहला green hydrogen electrolyser giga factory किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये ओहमियम इंटरनेशनल के द्वारा दोस्तों भारत की पहली green hydrogen electrolyser giga factory launch की गई है। अगला प्रश्न है, 17 अगस्त 2021 को centre for science and environment द्वारा जारी पारदर्शिता इंडेक्स यानी ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स में किस राज्य के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को पहला स्थान मिला है? तो उड़ीसा के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को पहला स्थान मिला है। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने 2 सितंबर 2021 को किसे राज्यसभा का महासचिव नियुक्त किया है? तो दोस्तों डॉक्टर पी पी के रामाचार्युलू को राज्यसभा का महासचिव नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में केरल और कर्नाटक के विशिष्ट क्षेत्रों के लोगों ने संविधान की आठवीं अनुसूची में किस भाषा को शामिल करने की मांग की है? तो ये भाषा है तुलु। दोस्तों केरल और कर्नाटक के लोगों ने संविधान की आठवीं अनुसूची में तुलु भाषा को शामिल करने की मांग की है। अगला प्रश्न है, लगभग 50 विभिन्न प्रजातियों के साथ भारत का पहला क्रिप्टोगेमिक उद्यान का उद्घाटन जुलाई 2021 में कहां पर किया गया है? तो ये देहरादून उत्तराखंड में। और जुलाई 2021 में भारत के किस राज्य में पहली बार जीका वायरस रोग पाया गया है? तो दोस्तों जीका वायरस रोग पहली बार केरल में पाया गया है। अगला प्रश्न है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 11 जुलाई 2021 को भारत के पहले निजी क्षेत्र के तरलीकृत प्राकृतिक गैस यानी एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन कहां पर किया? नागपुर में। और अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने जुलाई 2021 में राज्य की सभी गर्भवती महिलाओं को कोविड टीकाकरण हेतु मातृकवचम अभियान शुरू किया है? तो ये केरल राज्य में। दोस्तों केरल राज्य में राज्य की सभी गर्भवती महिलाओं के कोविड टीकाकरण के लिए मातृकवचम अभियान शुरू किया गया है।
अगला प्रश्न है, आईआईटी हैदराबाद ने हाल में किस नाम से भारत का पहला रैपिड इलेक्ट्रॉनिक और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोविड 19 परीक्षण किट विकसित किया है? तो इसका नाम है दोस्तों कोवी होम। कोवी होम आईआईटी हैदराबाद द्वारा विकसित जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोविड 19 परीक्षण किट है। अगला प्रश्न यूपी स्पेशल से भी संबंधित है। Indian port rail and ropeway corporation ने किस हवाई अड्डे और फिल्म सिटी के बीच पहली पॉड टैक्सी सेवा तैयार की है? नोएडा, उत्तर प्रदेश में। और हाल में भारत का इक्यावनवां और तमिलनाडु का पांचवां टाइगर रिजर्व किसे घोषित किया गया है? तो दोस्तों श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व को भारत का इक्यावनवां और तमिलनाडु का पांचवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फोटो पत्रकार जिनका हाल में अफगानिस्तान में निधन हो गया, तो ये थे दानिश सिद्दीकी। ये पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फोटो पत्रकार थे। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र सरकार ने सितंबर 2021 में कहां पर Rajiv Gandhi science innovation city स्थापित करने की घोषणा की है? तो पिंपरी चिंचवाड़ पुणे में Rajiv Gandhi science innovation city स्थापित करने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में किसने, दोस्तों सितंबर 2021 में देखिए किसने जो है सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो ये हैं वर्तिका शुक्ला। वर्तिका शुक्ला सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बनी हैं। अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 को प्लास्टिक पैक्ड प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला एशिया का पहला देश कौन है? तो ये है भारत है। और अगला प्रश्न है, भारत का पहला डुगोंग यानी समुद्री गाय संरक्षण रिजर्व को कहाँ पर स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो तमिलनाडु में पाक खाड़ी के उत्तरी भाग में भारत का पहला डुगोंग यानी समुद्री गाय संरक्षण रिजर्व स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 1 से 7 सितंबर 2021 के बीच देश भर में मनाए गए राष्ट्रीय पोषण सप्ताह का केंद्रीय थीम क्या था? तो ये था feeding smart right from start. अगला प्रश्न है, 25 अगस्त 2021 को फोर्ब्स द्वारा जारी सूची के अनुसार प्रति वर्ग मील में सबसे अधिक कैमरे लगाने के साथ भारत का कौन सा शहर दुनिया में शीर्ष स्थान पर है? तो ये नई दिल्ली है। और दोस्तों इस सूची में ब्रिटेन का लंदन शहर प्रति वर्ग मील में ग्यारह सौ अड़तीस दशमलव पाँच कैमरा लगाकर दूसरे स्थान पर है और पहले स्थान पर रहने वाले दिल्ली में प्रति वर्ग मील में अठारह सौ छब्बीस दशमलव छः कैमरे लगे हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, आंध्र प्रदेश सरकार ने सितंबर 2021 में एसबीआई के किस पूर्व अध्यक्ष को अपना नया आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है? तो आंध्र प्रदेश सरकार ने दोस्तों रजनीश कुमार को अपना नया आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको मैं स्टार कर रहा हूं। जुलाई 2021 में भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर कौन बना है? तो ये कांडला गुजरात भारत का पहला ग्रीन इंडस्ट्रियल सिटी बना है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2021 में देश का कौन सा शहर गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला देश का पहला शहर है? ये है पुरी उड़ीसा। और अगला प्रश्न है दोस्तों, जुलाई 25 जुलाई 2021 को यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति ने भारत के किस स्थल को देश का उनतालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है? तो ये है रुद्रेश्वर मंदिर वारंगल तेलंगाना। दोस्तों यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति ने भारत के रुद्रेश्वर मंदिर वारंगल तेलंगाना में जो स्थित है, इसको देश का उनतालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है। अगला प्रश्न है, भारत का वह भारत स्थित वह हड़प्पाकालीन पुरा स्थल जिसे यूनेस्को ने जुलाई 2021 में विश्व धरोहर स्थल सूची में भारत के 40वें शहर या स्थल के रूप में शामिल किया है, तो ये है धौलावीरा। धौलावीरा दोस्तों गुजरात में स्थित हड़प्पाई नगर था। अगला प्रश्न है, जुलाई 2021 में किस शहर में देश का पहला अनाज एटीएम खोला गया है? तो याद रखिएगा गुरुग्राम हरियाणा में देश का पहला अनाज एटीएम खोला गया है। 18 जुलाई 2021 को भारत और नेपाल के बीच किन दो स्थानों के मध्य रेलगाड़ी का परिचालन शुरू हुआ? तो ये जयनगर बिहार भारत और कुर्था नेपाल के बीच 18 जुलाई 2021 को भारत और नेपाल के बीच यानी जयनगर बिहार में है और कुर्था नेपाल इसके बीच रेलगाड़ी परिचालन प्रारंभ हुआ है। अगला प्रश्न है, 12 जुलाई 2021 को नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने किस स्थान पर भारत के सबसे बड़े सोलर पार्क की स्थापना को मंजूरी दी है? तो ये जगह है खवाड़ा कच्छ गुजरात में दोस्तों भारत के सबसे बड़े सोलर पार्क की स्थापना को मंजूरी दी गई है। अगला प्रश्न है, हाल में खादी प्राकृतिक प्रिंट का ब्रांड एम्बेसडर किस केंद्रीय मंत्री को बनाया गया है? तो नितिन गडकरी को। और जुलाई 2021 में जारी साइबर सुरक्षा सूचकांक 2020 में भारत को कौन सी रैंक दी गई है? दोस्तों साइबर सुरक्षा सूचकांक 2020 में भारत 10वें स्थान पर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 9 जुलाई 2021 को केंद्र सरकार ने किस नए मंत्रालय की स्थापना की है? तो ये है सहकारिता मंत्रालय। और हाल में भारतीय रेलवे का पहला फ्रेश वाटर एक्वेरियम टनल की शुरुआत किस रेलवे स्टेशन पर की गई है? तो ये है बंगलुरु रेलवे स्टेशन। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में यूनेस्को द्वारा हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के किन शहरों का चयन किया गया है? तो दोस्तों हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप परियोजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के ओरछा और ग्वालियर का चयन किया गया है।
अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित नेचर इंडेक्स द्वारा मटेरियल साइंस की प्रगति में भारत के किस संस्थान को दुनिया भर के 50 संस्थानों में स्थान मिला है? तो ये है Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research को। इसको नेचर इंडेक्स द्वारा मटेरियल साइंस में प्रगति के लिए दुनिया भर के 50 संस्थानों में स्थान मिला है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह राज्य जहां भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक अपुष्पी पादप गार्डन का उद्घाटन 11 जुलाई 2021 को किया गया है, तो ये चकराता देहरादून उत्तराखंड में भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक यानी अपुष्पी पादप गार्डन का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत सरकार द्वारा हाल में गठित राष्ट्रीय होम्योपैथिक आयोग का पहला चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? डॉक्टर अनिल खुराना को। और अगला प्रश्न है, स्टार्टअप ब्लिंक द्वारा हाल में जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? तो बीसवां स्थान है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स में। अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में स्मार्ट हेल्थ कार्ड योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो ये उड़ीसा है। और आईआईटी मद्रास द्वारा अगस्त 2021 में किस नाम से भारत के पहले स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर का विकास किया गया है? इसका नाम है दोस्तों neo belt. Neo belt IIT Madras द्वारा भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए अगस्त 2021 में उत्तराखंड के किस जिले में भारत के सबसे ऊंचे 11,000 फीट हर्बल पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो ये माना गांव चमोली उत्तराखंड में स्थित है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हाल में राज्य के किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया है? तो दोस्तों हिसार हवाई अड्डे का नाम बदलकर महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किया गया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल में भारत के किस शहर में जापानी शैली के जेन गार्डन का शुभारंभ किया है? तो जेन गार्डन अहमदाबाद में बना है, जो कि जापानी शैली में निर्मित है। अगला प्रश्न है, हाल में हैदराबाद में ग्रेने रोबोटिक्स द्वारा विकसित भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन का क्या नाम है? तो दोस्तों, दोस्तों भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन का नाम इंद्रजाल है। अगला प्रश्न है, हाल में भारतीय सेना ने कश्मीर स्थित अपनी एक फायरिंग रेंज का नाम किस बॉलीवुड अभिनेत्री के नाम पर रखा है? तो विद्या बालन। दोस्तों विद्या बालन के नाम पर भारतीय सेना ने कश्मीर में अपनी एक फायरिंग रेंज का नाम रखा है। अगला प्रश्न है, अमेजन आईएनसी द्वारा हाल में भारत में अपना पहला डिजिटल केंद्र कहां पर लॉन्च किया गया है? सूरत गुजरात में। और अगला प्रश्न है, देश का वह राजमार्ग जो अगस्त 2021 में देश का पहला ईवी फ्रेंडली यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल हाईवे बन गया है, तो ये चंडीगढ़ दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। दोस्तों दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे देश का पहला राजमार्ग है जो अगस्त 2021 में देश का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल हाईवे बन गया है।
अगला प्रश्न है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने 23 अगस्त 2021 को देश के पहले स्माग टावर का उद्घाटन कहां पर किया? तो बाबा खड़क सिंह मार्ग कनॉट प्लेस में दोस्तों दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने देश के पहले स्माग टावर का उद्घाटन किया है। अगला प्रश्न है, हाल में डिस्क फाइव यानी defence India startup challenge five की पहल की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो दोस्तों डिस्क 5.0 यानी डिफेंस इंडियन स्टार्टअप चैलेंज का शुरुआत रक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर जापान के सहयोग से निर्मित international cooperation and convention centre Rudraksh का उद्घाटन किया? तो रुद्राक्ष का उद्घाटन वाराणसी में किया गया है। दोस्तों भारत में जापान के सहयोग से international cooperation and convention centre जिसका नाम रुद्राक्ष है, ये वाराणसी में इसका उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है, केरल के कोल्लम जिले का वह गांव जिसे हाल में केरल के पहले बुक विलेज का सम्मान दिया गया है, तो ये गांव है पेरुमकुलम। पेरुमकुलम गांव को दोस्तों केरल के पहले बुक विलेज का सम्मान दिया गया है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 29 अगस्त 2021 को चेन्नई में किस स्वदेश निर्मित तटरक्षक जहाज को राष्ट्र को समर्पित किया? तो ये है आईसीजीएस विग्रह। दोस्तों आईसीजीएस विग्रह जो है ये स्वदेश निर्मित तटरक्षक जहाज है जिसको रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चेन्नई में राष्ट्र को समर्पित किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाल में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस खेल संस्थान का नाम परिवर्तित करके ओलंपियन स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के नाम पर नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया है? तो आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट पुणे का नाम बदलकर नीरज चोपड़ा स्टेडियम किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में भारत के पहले जैव विविधता उद्यान भारत वाटिका का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो भारत वाटिका जो भारत का पहला जैव विविधता उद्यान है, उत्तराखंड में इसका उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए हाल में किस कार्यक्रम को लॉन्च किया था? तो ये है दोस्तों हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ। ये जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा द्वारा दोस्तों ये महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए हौसला inspiring her growth programme launch किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तीरथ सिंह रावत की जगह किसे 4 जुलाई 2021 को उत्तराखंड का नया मुख्यमंत्री चुना गया है? तो पुष्कर सिंह धामी। दोस्तों पुष्कर सिंह धामी को तीरथ सिंह रावत की जगह उत्तराखंड का नया मुख्यमंत्री चुना गया है। अगला प्रश्न है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत संचालित स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में किस राज्य को शीर्ष सम्मान मिला है? तो ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को दोस्तों स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में शीर्ष स्थान मिला है।
अगला प्रश्न है, हाल में हैदराबाद स्थित ग्रेने रोबोटिक्स द्वारा किस नाम से भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद को विकसित किया गया है? तो इसका नाम है इंद्रजाल। और अगला प्रश्न है, 1 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च की गई कौन सी योजना ने 1 जुलाई 2021 को सफलतापूर्वक 6 वर्ष पूरे किए? तो ये दोस्तों डिजिटल इंडिया मिशन। दोस्तों डिजिटल इंडिया अभियान इसने 1 जुलाई 2021 को सफलतापूर्वक 6 वर्ष पूरे किए हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये इंपॉर्टेंट है, देखिए स्टार मैं लगा रहा हूँ। कल्पना चावला सुनीता विलियम्स के बाद भारतीय मूल की वह महिला अंतरिक्ष यात्री जिन्हें रिचर्ड ब्रैंसन की स्पेस कंपनी वर्जिन गैलेक्टिक के अंतरिक्ष यान वर्जिन ऑर्बिट में बैठकर 11 जुलाई 2021 को अंतरिक्ष की यात्रा की, तो ये हैं शिरीषा बांदला। दोस्तों कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद शिरीषा बांदला भारतीय मूल की तीसरी महिला हैं जिन्होंने अंतरिक्ष यात्रा की है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर 29 जून 2021 को वर्चुअल माध्यम से जापानी शैली के जेन गार्डन और काइजन अकादमी का उद्घाटन किया? अहमदाबाद में। और अगला प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ द्वारा दोहरी मार करने वाली किस परमाणु मिसाइल का 28 जून 2021 को चांदीपुर के अब्दुल कलाम द्वीप से सफल परीक्षण किया गया है? तो इस मिसाइल का नाम है अग्नि प्राइम। अगला प्रश्न है, जून 2021 में रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो दोस्तों जून 2021 में रेबीज मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य गोवा है। अगला प्रश्न है, जून 2021 में एनएफसी यानी नियर फील्ड कम्युनिकेशन आधारित इलेक्ट्रॉनिक पहचान पत्र यानी ईआईडी का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो ये है पंजाब राज्य, जो इलेक्ट्रॉनिक पहचान पत्र का उपयोग करने वाला पहला राज्य है। अगला प्रश्न है, भारतीय दवा कंपनी जो है जाइडस कैडिला द्वारा निर्मित दुनिया की वह पहली डीएनए वैक्सीन जिसके आपातकालीन प्रयोग की मंजूरी औषधि महानियंत्रक यानी डीजीसीआई द्वारा 20 अगस्त को दी गई है, तो इसका नाम है ZyCoV D. ZyCoV D Zydus Cadila द्वारा निर्मित दुनिया की पहली डीएनए वैक्सीन है। अगला प्रश्न है, वह राज्य सरकार जिसने हाल में संस्कृत शास्त्रों और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड के गठन की घोषणा की है, तो ये है दोस्तों राजस्थान सरकार। राजस्थान सरकार ने संस्कृत शास्त्र और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड का गठन किया है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली निरंतर सकारात्मक वायु मार्ग दबाव स्थानापन्न मशीन जीवन वायु जून 2021 में किस संस्थान द्वारा विकसित की गई है? तो ये आईआईटी रोपड़ द्वारा जीवन वायु मशीन का निर्माण किया गया है।
अगला प्रश्न है, चैरिटी फाउंडेशन द्वारा जून 2021 में जारी वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो दोस्तों, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स यानी विश्व के दानियों की सूची में भारत को चौदहवां स्थान दिया गया है। अगला प्रश्न है, वह राज्य जिसने नोबेल पुरस्कार विजेता एस्थर डुप्ले और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को जून 2021 में पाँच सदस्यीय राज्य आर्थिक सलाहकार परिषद में नामित किया है, तो ये तमिलनाडु सरकार है। दोस्तों, तमिलनाडु सरकार द्वारा नोबेल पुरस्कार विजेता एस्थर डुफ्ले और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को पाँच सदस्यीय राज्य आर्थिक सलाहकार काउंसिल में नामित किया गया है। अगला प्रश्न है, दुनिया का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित यानी जीएम रबर पौधा जून 2021 में कहां पर रोपा गया है? गुवाहाटी, असम में। दोस्तों, दुनिया का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर के पौधे का रोपण किया गया है। और इस वीडियो का यानी मार्गदर्शन समसामयिक जो घटनाचक्र है, समसामयिक घटनाचक्र के घटनासार के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स प्रश्नों की श्रृंखला के भाग एक का अंतिम प्रश्न है। जून 2021 में भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट के रूप में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला कौन है? तो ये हैं दोस्तों फ्लाइंग ऑफिसर मावया सूदन। दोस्तों, फ्लाइंग ऑफिसर मावया सूदन जो हैं ये भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट के रूप में शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो मार्गदर्शन करेंट अफेयर्स के अंतर्गत राष्ट्रीय समसामयिक घटनाओं का पहला भाग। इसका अगला भाग हम कल प्रस्तुत करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को आप तैयार कर लीजिएगा क्योंकि इसमें करंट अफेयर्स के उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।